Good morning students. Now the question is, निम्न द्विघात बहुपद के शून्य ज्ञात कीजिए। आपने सबसे पहले शून्य ज्ञात करने हैं तथा शून्यकों और गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फिफ्थ पार्ट है, t square minus fifteen. First of all we put this polynomial equal to p of t, क्योंकि आपके पास ये वेरिएबल टी में है आपके पास, तो इसलिए हम इसको क्या लिखेंगे, p of t is equal to t square minus fifteen. ठीक है, शून्य ज्ञात करने के लिए to find the zero of the polynomial, शून्य ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे हम, p of t is equal to zero. We put this polynomial equal to zero. What is the polynomial? T square minus fifteen. T square minus fifteen is equal to zero. ठीक है, तो t square minus fifteen, now this is equal to t square minus fifteen can be written as square of square root fifteen का स्क्वायर बराबर zero. Now this is a square minus b square, तो a plus b into a minus b, तो t minus square root fifteen a minus b, what is a plus b, t plus square root fifteen बराबर zero. Now either this factor is zero और this factor is equal to zero, या तो ये फैक्टर जीरो होगा या ये वाला फैक्टर आपका क्या होगा, जीरो होगा। तो t minus square root fifteen is equal to zero या आपके पास t plus square root fifteen is equal to zero. तो t minus square root fifteen is equal to zero implies that t is equal to minus square root fifteen, इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का स्क्वायर रूट फिफ्टीन हो जाएगा। ठीक है, और t plus square root fifteen is equal to zero implies that t is equal to plus fifteen, इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस का स्क्वायर रूट फिफ्टीन हो जाएगा। ठीक है, इसको ऐसे भी कर सकते हैं और दूसरा क्या है, दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं आप, जैसे t square minus fifteen is equal to zero, t square is equal to, क्योंकि अब आगे आप क्या कहते हैं, जो थर्ड चैप्टर है आपका वो क्या है, द्विघात समीकरण है। ठीक है, तो द्विघात समीकरण से भी हम इसको क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। तो माइनस फिफ्टीन इधर आके क्या आ जाएगा, प्लस फिफ्टीन आ जाएगा। तो t is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा प्लस माइनस का साइन आता है, तो इधर आके क्या होता है, स्क्वायर रूट फिफ्टीन हो जाएगा ये। ठीक है, तो t के दो रूट हो जाएंगे, एक तो प्लस में आ जाएगा स्क्वायर रूट फिफ्टीन, एक आ जाएगा माइनस में स्क्वायर रूट फिफ्टीन। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। जब आप द्विघात समीकरण को हल करना सीख जाएंगे तो उसको इस तरीके से भी कर सकते हैं, या तो आप ऐसे कीजिए या आप ऐसे कीजिए। ठीक है, तो t square is equal to minus fifteen इधर आके क्या हो गया, प्लस फिफ्टीन आ गया। टी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, प्लस माइनस, इधर क्या आ जाएगा, इसके ऊपर स्क्वायर रूट का साइन आ जाएगा। अगर यहाँ पे क्यूब होगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्यूब रूट का साइन आ जाएगा। ठीक है, और साथ में क्या आएगा, प्लस माइनस आएगा, क्योंकि स्क्वायर है तो इधर क्या आ जाएगा, स्क्वायर रूट का साइन और प्लस माइनस, तो एक प्लस का होगा और एक माइनस का होगा। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। तो इसलिए द्विघात, द्विघात बहुपद के शून्यक आपके पास अल्फ़ा इज इक्वल टू क्या हो गया? स्क्वायर रूट फिफ्टीन और जो बीटा है वो क्या हो गया? माइनस स्क्वायर रूट फिफ्टीन हो गया। ठीक है, अब आपने क्या करना है, जो आपके पास ये बहुपद नंबर वन है इसकी तुलना क्या करोगे आप? स्टैंडर्ड फॉर्म से करेंगे। तो यहाँ से आ जाएगा बहुपद एक की तुलना। अब क्योंकि क्या कहते हैं ये जो आपके पास पॉलिनोमियल है ये किसमें टी में है, तो यहाँ पे इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म हमको लिखनी है वो टी में लिखनी है। तो किससे करेंगे? A t square plus b t plus c से करने पर, करने पर। ठीक है, अब देखिए ए क्या है यहाँ पे? कोफिशिएंट ऑफ टी स्क्वायर, तो यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ टी स्क्वायर क्या है? कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, तो ये क्या है? वन इंटू टी स्क्वायर है। तो यहाँ पे एक ए की वैल्यू क्या आ जाएगी? A is equal to one. And what is b here? The coefficient of t. तो कोफिशिएंट ऑफ टी कैसे फाइंड आउट करेंगे? टी को हम क्या करते हैं, छोड़ देंगे, जो हमको दिखाई दे रहा है वो बी होगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके पास टी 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 है ही नहीं है, टी नहीं है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे बी का मान क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। तो यहाँ पे बी इज इक्वल टू क्या लेंगे हम? B is equal to zero, क्योंकि इस पॉलिनोमियल में क्या कहते हैं टी का कोफिशिएंट है ही नहीं है, तो टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन है, सिर्फ टी का कोफिशिएंट नहीं है, तो टी का कोफिशिएंट नहीं है तो बी क्या आ जाएगा यहाँ पे आपका क्या आ गया? जीरो। और c is equal to constant, constant में अचर पद, तो यहाँ पे अचर पद क्या दिखाई दे रहा है आपके पास? माइनस पंद्रह, तो आपके पास सी कितना आ जाएगा? आपके पास यहाँ पे माइनस पंद्रह, सी कितना आ गया? माइनस पंद्रह आ गया। ठीक है, अब शून्यकों का हम क्या निकालेंगे? गुणनफल, सॉरी योगफल, शून्यकों का, शून्यकों का योगफल which is equal to alpha plus beta. और अल्फा क्या है आपके पास यहाँ पे? स्क्वायर रूट पंद्रह, ठीक है, प्लस, ठीक है, प्लस का साइन है, बीटा क्या है? माइनस स्क्वायर रूट फिफ्टीन, तो माइनस स्क्वायर रूट फिफ्टीन, तो यहाँ से क्या आ जाएगा आपके पास? Square root fifteen plus minus क्या हो जाएगा? माइनस स्क्वायर रूट फिफ्टीन, तो प्लस का स्क्वायर रूट फिफ्टीन माइनस का स्क्वायर रूट फिफ्टीन बराबर क्या हो गया? जीरो आ गया आपके पास। ये क्या आ गया आपके पास? जीरो आ गया। ठीक है, तो जीरो को हम क्या लिख सकते हैं? जीरो बटा एक, जीरो बटा एक, ठीक है। और जीरो को भी क्या लिखते हैं हम? Minus zero of minus zero, नहीं माइन चल जीरो ऑफ क्या कहते हैं, जीरो को लिख सकते हैं हम माइनस जीरो, सॉरी जीरो को क्या लिखेंगे हम? माइनस जीरो बटा एक, ठीक है, जीरो को क्या लिखेंगे? माइनस जीरो बटा एक।
तो माइनस का साइन आ गया यहाँ पे, माइनस और ज़ीरो किसका मान है आपका? बी का मान है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? बी, और वन किसका, वन किसकी वैल्यू आपके पास? ए, तो आ गया माइनस बी बटा ए आ गया आपके पास। ये क्या आ गया? माइनस बी बटा ए। ज़ीरो को क्या लिख दिया मैंने? माइनस ज़ीरो बटा एक। ज़ीरो का तो कोई साइन नहीं होता, प्लस का लिखें चाहे हम इसको माइनस का लिखें, क्योंकि हमको क्या बनाना? माइनस बी बटा ए। तो माइनस, ये माइनस आ गया और ज़ीरो किसका मान है? बी का मान है, तो इसकी जगह बी आ गया और ए किसका मान है आपके पास? ए का मान है, तो माइनस बी बटा ए आ गया। ठीक है, अब क्या करेंगे हम? शून्यकों का गुणनफल निकालेंगे। शून्यकों का गुणनफल, गुणनफल मीन्स दोनों शून्यकों को हम क्या कर देंगे? गुना कर देंगे। अब अल्फा क्या है आपके पास यहाँ पे? Square root fifteen into beta क्या है? Minus square root fifteen, minus square root fifteen. तो ये आ जाएगा square root fifteen into square root fifteen क्या हो जाएगा? फिफ्टीन हो जाएगा, तो माइनस फिफ्टीन आ गया आपके पास। ठीक है, और माइनस फिफ्टीन को हम क्या लिख सकते हैं? Minus fifteen by one. Minus fifteen अब किसकी वैल्यू है? देखो यहाँ पे किसकी वैल्यू? सी की, तो ये आ गया सी, और वन किसकी वैल्यू है आपके पास? ए की, तो सी बटा ए। तो शून्य का गुणनफल अगर मानक रूप में देखते हैं तो क्या होता है? सी बटा ए होता है। और शून्य का योगफल आपके पास क्या होता है? अगर मानक रूप है आपके पास A x square plus B x plus C, क्योंकि टी में तो हमने टी में लिखा ही है। ठीक है, क्या होता है? माइनस बी बटा ए होता है। ठीक है, तो जो आपके पास आपने शून्य फाइंड आउट किए हैं उसको आपको इन टर्म्स ऑफ क्या लिखना है? माइनस बी बटा ए, तो यहाँ के अकॉर्डिंग लिखना है आपने। ठीक है, और गुणनफल को क्या लिखना है आपने? इन टर्म्स ऑफ सी बटा ए लिखना है, तो यहाँ के अकॉर्डिंग लिखना है। तो आपके पास माइनस पंद्रह आए तो माइनस पंद्रह को मैं क्या लिख सकती हूँ? माइनस पंद्रह बटा एक, तो इसको क्या लिखेंगे हम? सी बटा ए, सी बटा ए लिख दिया। अब एक क्वेश्चन आप खुद करेंगे, ये सिक्स पार्ट है आपका। ये आपके पास three x square minus x minus four, ठीक है, तो इसमें भी ये क्वेश्चन अब आपने करना है। उसी तरह से सबसे पहले द्विघात बहुपद के शून्य ज्ञात करने हैं, फिर शून्य और गुणांकों के बीच के संबंधों की सत्यता की जांच करनी है। ये वाला क्वेश्चन आप खुद करेंगे। Thank you.